अपनी दिव्यांग बेटी को गंवाने वाली कानपुर की समाज सेविका दिव्यांग कल्याण के लिए समर्पित होकर दूसरों के लिए मिसाल बनी है। विगत 15 वर्षों से दिव्यांग जनों के लिए पूरे सेवा भाव से कार्यरत डॉक्टर अनुपम जैन को विभिन्न संस्थाओं द्वारा जिला व प्रदेश स्तर पर सम्मानित भी किया जा चुका है। डॉक्टर जैन अब तक 1200 से अधिक दिव्यांग लोगों को कृत्रिम उपकरण लगवा चुकी हैं। डॉक्टर जैन उनका निःशुल्क इलाज करती हैं। डॉक्टर अनुपम जैन ने बताया कि दिव्यांगों को मोटिवेट करना, इनके जीवन को सरल बनाना, स्वच्छता के प्रति जागरूक करना और इनको आत्मनिर्भर बनाना और इनके साथ हो रहे अन्याय के लिए आवाज उठाना, न्याय दिलवाना और दिव्यांगजन को समाज के मुख्य धारा से जोड़ना ही मेरे जीवन का मुख्य उद्देश्य बन गया है।
मैं कान मेरा नाम अरविंद मिश्रा, कानपुर बर्रासात का निवासी हूँ। एक ट्रेन के से मेरा एक्सीडेंट हो गया था। उसके बाद मैं बहुत ज़्यादा डिसपॉइंटेड था। ये अगस्त की बात है। उसके बाद मेरे मेरा मैडम से मुलाकात हुई और मैडम से जब मैं पहली बार मिला तो उन्होंने इतना मुझे मोटिवेट कर दिया और ये लेग्स देने के साथ ही इतना मोटिवेट किया कि मैं ज़िंदगी को आज सुचारू रूप से जी रहा हूँ।
मेरा 2018 में एक्सीडेंट हो गया जिससे मेरा पैर कट गया था, लेफ्ट लेग एम्पुटेशन हुआ है। उसके बाद जीवन काफ़ी कठिन था। मैम से मुलाकात के बाद एक नया नई ऊर्जा मिली, नई प्रेरणा मिली। मैम के आशीर्वाद से, मैम के सहयोग से मैं फिर से खड़ा हुआ। मैम ने मेरा आर्टिफिशियल लिम्ब ये लगवाया हुआ पैर, जिसकी वजह से मैं क्रिकेट भी खेल लेता हूँ और अभी नेशनल टेबल टेनिस टूर्नामेंट हुआ था यूपी स्टेट का, उसमें मैंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है।
ट्रेन से हादसा इसका हो गया, इसका पैर कट गए थे। तो हम लोग बहुत परेशान थे, क्या होगा, कैसा क्या होगा। तो जो है, इसका जो है हम लोग को बाद में पता चला, इलाज इलाज हुआ इसका इसका पता चला मैडम के बारे में कि यहाँ पैर लगते हम लोग पता लगा के फिर मैडम पास आए। मैडम ने हौसला दिया, बहुत समझाया मेरे बेटे को कि कैसे कि परेशान ना हो बेटा, सब कुछ अपने पैरों से फिर से खड़े हो गए। बहुत मदद करी मेरे मैडम ने, इतना हेल्प करी अपने घर की, इतना अपना बच्चा सबको समझ के हेल्प करी मैं मैडम ने। पैर लगाए, मेरा बच्चा जो हिम्मत हिम्मत से चलने लगा है। कार गाड़ी भी चला लेता है, ऑटो चला लेता है, सब्जी की दुकान भी लगाता है। मेरे घर में कोई करने वाला ये मेरा बच्चा है, यही करता है परिवार।
मेरी जो फर्स्ट डॉटर थी उसको न्यूरोसिस्टिसर्कोसिस हो गया था। न्यूरोसिस्टिसर्कोसिस में धीरे धीरे उसके पैर बेकार हुए, फिर धीरे धीरे उसकी आंखें बंद हुई। कुछ टाइम के बाद उसका खाना पीना भी बंद हो गया, उसको फीड में नली से कराती थी। तो उस जीवन को मैंने जिया है। तो चौदह साल की होके उसकी डेथ हुई। तो धीरे धीरे जब आंखें बंद हो गई, उसका बोलना बंद हो गया, तो मुझे लगा कि दिव्यांग तो दिव्यांग होता ही है, उसके लिए तो ईश्वर ने बहुत सारे चैलेंज दिए हैं उसको, लेकिन उसके साथ साथ उसके माँ बाप जो झेलते हैं, उसके माँ बाप को जितना कष्ट होता है उस बच्चे को देख करके, वो मुझे बहुत ही अंदर से बहुत झिझोर देता है। कभी कभी मैं इन लोगों के बीच में जब जाती हूँ तो मैं कहती हूँ कि दिव्यांग से पहले उसके माता पिता को हमें सम्मानित करना चाहिए, क्योंकि उस दिव्यांग बच्चे को पालने में और उसके लिए जो उनका त्याग है और पूरी जो जीवन की अपनी सब समर्पण, माँ अपना सब कुछ छोड़ देती है, तो ऐसी माँ को और बाप को सलाम करना चाहती हूँ।